श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिव भक्ति मार्ग में। आज की वीडियो हम बात करेंगे पशुपति व्रत को लेकर, जो कि आपके ढेर सारे कमेंट्स आ रहे थे कि दीदी kharmas लग गया है, होलाष्टक भी शुरू हो गया है बीच में, तो ऐसे में हमें पशुपति व्रत का उद्यापन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या हम लोग नया व्रत उठाने के बारे में सोच रहे हैं तब हमें क्या करना चाहिए और नया व्रत हम कब उठा सकते हैं। तो आज की वीडियो में आपके इन्हीं कमेंट्स के उत्तर मैं देने वाली हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा असमंजस की स्थिति बनी हुई थी, क्योंकि हम लोग पांच व्रत जो उठाते हैं वो बहुत ही विधि विधान के साथ में उठाते हैं और कहा जाता है कि पांच व्रतों के अंदर अंदर महादेव आपकी मनोकामना पूर्ण कर देते हैं, चाहे कितना से कितना कठिन कार्य क्यों ना हो। तो इसीलिए हम पशुपति व्रत को धारण करते हैं, क्योंकि ये व्रत बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी व्रत बतलाया गया है। तो ऐसे में असमंजस की स्थिति को दूर करते हुए मैं आप लोग के साथ में सारी डिटेल शेयर करूंगी, परंतु वीडियो पर चलने से पहले यदि चैनल पर पहली बार आ रहे हैं और मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो शिव भक्ति मार्ग को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए हम वीडियो को प्रारंभ करते हैं। आप सभी जानते होंगे पांच पशुपति व्रत की सारी विधि वगैरह मैंने चैनल पर डाली हुई है, सुबह शाम की पूजा कैसे करनी है, सारे नियम पूर्ण जानकारी एक प्लेलिस्ट के तौर पर मैंने दी हुई है और डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको दे दूंगी। परंतु आज मैं बात करूंगी kharmas, जैसा कि मैंने आपको बताया था चौदह मार्च से प्रारंभ हो चुका है, तेरह अप्रैल तक kharmas रहेगा और इसी बीच होलाष्टक भी लगेगा सत्रह मार्च से पच्चीस मार्च तक। तो ऐसे में शुभ मांगलिक कार्य जो होते हैं वो बंद हो जाते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हो पशुपति व्रत एक विशेष व्रतों में से एक माना जाता है, अनुष्ठानों में से एक माना जाता है। तो ऐसे में यदि आप नया व्रत उठाने के बारे में सोच रहे हो कि मैं नया व्रत प्रारंभ करना चाह रही हूँ, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स मेरे पास आ रहे थे, तो चौदह मार्च से लेकर तेरह अप्रैल तक आप कृपया कर थोड़ी सी शांति बनाकर रखें, आप व्रत अभी मत उठाइएगा, क्योंकि kharmas है। kharmas में सूर्य उच्च की स्थिति में चले जाते हैं और जो गुरु होते हैं उनका प्रभाव कम हो जाता है। तो ऐसे में कोई भी शुभ मांगलिक कार्य नहीं किए जाते या नए व्रत नहीं उठाए जाते। ये हो गई बात। और होलाष्टक जो कि सत्रह मार्च से पच्चीस मार्च तक लगेगा। अब नया व्रत उठाने की बात तो मैंने आपको समझा दी कि नया व्रत नहीं उठाया जाएगा, परंतु जो लोग व्रत कर रहे हैं उनका उद्यापन यदि पड़ रहा है, होलाष्टक आपको मैंने बताया सत्रह मार्च से पच्चीस मार्च तक होलाष्टक है, तो ऐसे में शायद आपके दो सोमवार भी पड़ सकते हैं। तो आपको होलाष्टक के दौरान, क्योंकि होलाष्टक मैंने आपको बार बार बताती हूँ, आगे भी वीडियोस आप लोग के साथ में शेयर करूंगी, होलाष्टक वो होता है जिसमें दस दिन पहले से होलाष्टक लगता है होली के। और क्यों लगता है? क्योंकि प्रहलाद को जो यातनाएं दी गई थी उससे सभी ग्रह उग्र स्थिति में आ गए थे, यानी कि नकारात्मकता बढ़ गई थी। तो इस स्थिति में कोई भी शुभ मांगलिक कार्य, किसी भी व्रत का उद्यापन अनुष्ठान नहीं किया जाता। तो सत्रह मार्च से पच्चीस मार्च तक आप व्रत का उद्यापन नहीं करेंगे। आप दो व्रत, अब आपके मन में प्रश्न आएगा दीदी फिर हम क्या करें, तो आप नॉर्मल जैसे व्रत करते हो आप व्रत करो, दीपक लगाने आप मत जाओ।
ठीक है। जब आप, क्योंकि गिने वही व्रत जाते हैं जिसमें आप मंदिर में दिए लगाने जाते हो शाम के समय पे, जिसमें आप सुबह शाम दोनों समय पूजा करते हो। तो आप अपना नॉर्मल व्रत रखिए। व्रत में क्या खाना है वो जो आप जैसे व्रत करते आ रहे हो, जैसा संकल्प लिया है, व्रत में क्या खाना है नहीं खाना, उसकी भी जानकारी मैंने अपने चैनल पर सारी चीज़ों की डाली हुई है। तो जैसे आप व्रत करते आ रहे हो आप वैसे व्रत करें, परंतु 17 से 25 मार्च के बीच आपको उद्यापन नहीं करना है। आप 25 मार्च के बाद में जो सोमवार पड़ेगा आप तब उद्यापन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। होलाष्टक में उद्यापन नहीं करना है, बार बार बोलूंगी, ठीक है। kharmas में नया व्रत मत उठाइएगा और होलाष्टक में उद्यापन मत कीजिएगा। अभी भी मन में कुछ भी डाउट्स आते हैं, कुछ चीज़ें नहीं समझ में आती, तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बिल्कुल पूछ सकते हो। और एक चीज़ आपसे कहना चाहूँगी, कुछ महिलाओं के मेरे पास प्रश्न आ रहे थे, दीदी इस बीच हमारा पीरियड पड़ जाता है या आगे कहीं हमें जाना पड़ जाता है, तब हम क्या करें। देखिए बहुत ही ज़्यादा गंभीर स्थिति बन गई है कि नहीं अब तो मैं आगे ये चीज़ कर ही नहीं पाऊंगी या मुझे कहीं बाहर जाना पड़ जाएगा। पीरियड्स तो देखिए ऐसा होता है 7 दिन के होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, तो पीरियड्स का तो देखिए कोई दिक्कत नहीं है, परंतु अभी गर्मी की छुट्टियां लग जाएगी, कहीं आपको जाना है, बहुत ही ज़्यादा समस्या है, तब ये मैं आपके ऊपर छोड़ती हूँ। आपको यदि व्रत का उद्यापन करना है तो आप करें, परंतु होलाष्टक के दौरान व्रत का उद्यापन आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और व्रत उठाना तो आपको बिल्कुल भी नहीं है 14 मार्च से 13 अप्रैल। अब नया व्रत उठाएंगे कब? 13 अप्रैल के बाद में जो भी सोमवार पड़ता है, यदि कृष्ण पक्ष का पड़ जाए तो देखिए बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि महादेव के व्रत में बहुत ज़्यादा देखिए नियम नहीं होते हैं। तो आप 13 अप्रैल के बाद में जो भी सोमवार पड़ेगा आप उससे नया व्रत उठा सकते हो। और सारे नियम, सारी जानकारी, पूजा के क्या नियम होने चाहिए, दीपक कहाँ कैसे लगाना है, सारी चीज़ों की वीडियो आपको डिटेल में चैनल पर डली हुई मिल जाएगी। एक एक वीडियो में मैंने बारीकी से हर चीज़ को बताया हुआ है, क्योंकि ये जो 5 व्रत होते हैं बहुत ही विशेष व्रत माने गए हैं शिव जी के। और इन व्रतों को आप चाहें तो मीठा भी रख सकते हैं, फलाहारी भी रख सकते हैं और भोजन करके भी इस व्रत को रखा जाता है। तो जैसा आप संकल्प ले रहे हैं आप उसी प्रकार से व्रत को कर सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है। तो आशा करती हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, लाभप्रद लगी होगी। वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय माता रानी दोस्तों।